Abhi Digital चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आज की वीडियो में आप देखेंगे यानी कि उद्योग आधार के बारे में जानेंगे। खोया हुआ उद्योग आधार नंबर कैसे प्राप्त करें, यानी कि आपका उद्योग आधार नंबर अगर खो गया है, बहुत दिन हो गया है, आप नहीं पा रहे हैं, तो आप कैसे पा सकते हैं इसके बारे में आज जानेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा हर दिन की तरह गुजारिश करना चाहता हूं। Abhi Digital चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो इस लाल रंग के बटन को दबा के subscribe करें और बेल आइकन का घंटी भी दबा दें ताकि आप लोग तक नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। जैसे कि आपने देखा था लाडली लक्ष्मी योजना, यानी लाडली लक्ष्मी योजना का आप जन्म यानी कि वो प्रमाण पत्र कैसे डाउनलोड कर सकते हैं इसके बारे में भी बताया था। कई प्रकार के ऐसे Digital इंडिया के बारे में हम यानी वीडियो लेके आते हैं इस चैनल के माध्यम से, तो आप लोग जरूर इस चैनल को जरूर नोटिफिकेशन बटन जरूर दबा लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जैसे कि इस तरह से देख रहे हैं तो आपको इस वेबसाइट पर आना कैसे है, तो यहाँ न्यू टैब हम ओपन करके बताते हैं। यहाँ पे लिखना है उद्यम, यानी कि udyam registration.gov.in, यानी कि udyam registration.gov.in पे आना है और इंटर दबा देना है, जैसे सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद कुछ तरह से इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा, जो कि आप देख रहे हैं आधार उद्योग यानी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय इस तरह से आ रहा है। अब यहाँ पे करना क्या होता है, तो हम इसे सबसे पहले क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद कुछ इस प्रकार से आता है, जैसे होम दिखा रहा है, होम के बाद INC code दिखाता है। ये कई प्रकार से ऑप्शन आते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लास्ट में जाएंगे, लास्ट में देखेंगे यहाँ लॉगिन का ऑप्शन आता है। लॉगिन के ऑप्शन पे यहाँ पे आता है ऑफिशियली लॉगिन और उद्यमी लॉगिन। उद्यमी लॉगिन में होता है कि हम udyam registration जब कर रहे हैं तो उद्यम का उनका लॉगिन हम करेंगे। अब यहाँ पे ऑफिशियली लॉगिन में होता है कि हम ऑफिशियली जैसे किसी ऑफिस में ऑफिस वर्क वाले का यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले हम चलेंगे यहाँ पे, आखिर में हमें उद्यम नंबर मिलेगा कैसे, तो फिर यहाँ पे आता है उद्यम यानी डिटेल्स, अपडेट और डिटेल्स आता है। यहाँ पे हम कैंसिल भी कर सकते हैं, कई प्रकार से यहाँ पे आता है। अब यहाँ पे प्रिंट वेरिफिकेशन पे हमें करना क्या है, कई प्रकार से प्रिंट उद्योग सर्टिफिकेट आता है, या यहाँ पे प्रिंट उद्यम सर्टिफिकेट कई प्रकार से आते हैं। तब यहाँ पे हमें फॉरगेट उद्यम पे क्लिक कर देना है। फॉरगेट उद्यम पे जैसे ही क्लिक करेंगे, फॉरगेट उद्यम पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आता है, पूछता है चूज रजिस्ट्रेशन ऑप्शन, उद्यम यानी आधार मैंडेटरी, यानी कि यहाँ करना है कि यह udyam registration. तो हम किसी भी जैसे कि उद्योग पर कर लेते हैं, उद्योग पर और उद्यम पे भी अलग अलग। यहाँ पे अब मोबाइल नंबर पे क्लिक कर देंगे। जो आपने रजिस्ट्रेशन करते समय मोबाइल नंबर डाला था उस मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पे प्रेस करना होगा। जैसे मोबाइल नंबर देंगे, मोबाइल नंबर देने के बाद वैलिडेट एंड जनरेट OTP पे क्लिक कर देंगे। वैलिडेट एंड जनरेट OTP पे क्लिक करने के बाद वैलिडेट एंड अपडेट यानी कि करने के बाद ये OTP आपके यानी कि मैसेज के माध्यम से आपके मोबाइल पे OTP जाता है। ये OTP जाने के बाद आप OTP को क्या करेंगे, यहाँ पे प्रेस कर देंगे। देखिए लिखा है OTP code, OTP code पे आपको OTP डाल देना है। जैसे हमें OTP मिला, बहुत लोगों का क्या होगा कि OTP देरी से आएगा तो आप थोड़ा सा वेट कर लेंगे। अब वैलिडेट OTP हम कर देंगे। वैलिडेट OTP करने के बाद देख रहे हैं udyam registration नंबर आ जाता है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर को हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे देख रहे हैं जैसे कि मेरा किस नाम से, यानी कि एंटरप्राइजेज नाम की किस नाम से था, तो फर्स्ट Digital इंडिया के नाम से था, ये चीज़ मिल गया। अब यहाँ पे आता है सर्टिफिकेट नंबर, यानी कि यहाँ प्रिंट जाएंगे तो यहाँ पे आता है। तब यहाँ जाने के बाद हम प्रिंट उद्यम पे जाएंगे, print Udyam certificate, print Udyam certificate पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से हमारा पेज ओपन होगा, udyam registration verification with OTP। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, जो हम कॉपी किए थे कॉपी को पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे अब मोबाइल नंबर को हम डालेंगे। जो मोबाइल नंबर यानी कि आपने रजिस्ट्रेशन समय दिया था वो मोबाइल नंबर डालेंगे। अब यहाँ पे OTP किस माध्यम से लेना चाहते हैं, मोबाइल के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से, दोनों कंडीशन से आप ले सकते हैं। तो हम मोबाइल माध्यम से ले रहे हैं। यहाँ पे वैलिडेट OTP पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हमारे को यानी कि मेरे को दोबारा OTP प्राप्त होता है। ये OTP हमें दोबारा देना होगा जो अभी लास्ट टाइम हमें मिला, जिससे कि OTP के माध्यम से हम OTP डालेंगे, सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा। अब वैलिडेट OTP and print पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से udyam registration आप देख रहे हैं। udyam registration को आप आसानी से प्रिंट कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे प्रिंट के बटन पे दबा के आप प्रिंट एंड एनेक्सर में कर सकते हैं, होम कर सकते हैं। तो हम प्रिंट पे जैसे दबाएंगे, प्रिंट दबाने के बाद देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से आसानी से आपका उद्यम सर्टिफिकेट यानी कि उद्यम सर्टिफिकेट को हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने जाना कि उद्यम सर्टिफिकेट कैसे हम आसानी से निकाल सकते हैं यानी कि डाउनलोड कर सकते हैं। आपने इस वीडियो के माध्यम से देखा, वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर भी करें ताकि आप लोग के दोस्तों को भी पता चले कि उद्यम सर्टिफिकेट कैसे हम खोया हुआ पा सकते हैं, उद्यम नंबर कैसे पा सकते हैं और इसके बाद सर्टिफिकेट नंबर कैसे निकाल सकते हैं। तो thank you दोस्त।